हेलो फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून। दोस्तों ये वीडियो हमारा reasoning का पार्ट नंबर ट्वेंटी है, जिसमें हम लोग reasoning के टॉप टेन मिक्स प्रश्नों को शॉर्ट ट्रिक के जरिए यानी कि कम से कम समय में सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों आप लोग इन्हें कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें, क्वेश्चंस कम सॉल्व होने पर पुनः प्रश्नों का एनालाइज करें ताकि reasoning के प्रश्नों में आप लोग पूरी तरह से प्रिपेयर हो सकें। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम लोग क्वेश्चंस के नेचर के बारे में बात कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन दोस्तों हमारा वेन डायग्राम से है, जिसमें कॉन्सेप्ट दिया गया है फर्नीचर, कुर्सी और मेज का। हमें बताना है दोस्तों कि ये कॉन्सेप्ट किस ऑप्शंस के साथ रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों एक नंबर सीरीज का है, जिसमें हमारी सीरीज है three six nine fifteen twenty four thirty nine और सिक्सटी थ्री। हमें बताएं दोस्तों कि क्वेश्चन मार्क पे कौन सी संख्या भरी जाएगी। अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा मिसिंग नंबर से है, जिसमें पहली और दूसरी सीरीज भरी हुई है, तीसरी सीरीज में बताने हैं कि कौन सी संख्या भरी जाएगी। तो इस तरह से दोस्तों यहाँ पे मिक्स प्रश्नों को डाला गया है। क्वेश्चंस को बिल्कुल भी स्किप नहीं करने हैं, सारे क्वेश्चंस देखने हैं ताकि reasoning के हर चैप्टर से प्रिपेयर हो सकें। आगे चलते हैं दोस्तों हम लोग। दोस्तों reasoning के क्वेश्चंस आपके लगभग सभी वनडे एग्जाम्स में, चाहे SSC MTS हो, CPO हो, CGL हो, CRPF हो, GD हो, सीएचएसएल हो, सीटीईटी हो, यूपीपीएससी वहाँ इलाहाबाद हाई कोर्ट के RO ARO की परीक्षा हो, आरआरबी हो, यूपी ट्रिपल एससी Pet हो, जूनियर असिस्टेंट हो, यूपी ट्रिपल एससी के द्वारा आयोजित होने वाली अन्य विभिन्न वैकेंसीज हो, एनटीपीसी हो, सभी स्टेट के Police constable के एग्जाम्स हो, बैंक हो, रेलवे हो, अग्निवीर आर्मी हो, यहाँ तक कि दोस्तों यूपीएससी से लेकर स्टेट पीसीएस तक आपके सभी एग्जाम्स में reasoning के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो दोस्तों आप लोग reasoning में पूरी तरह से प्रिपेयर होने का प्रयास करें। आगे चलते हम लोग क्वेश्चन नंबर एक की ओर। क्वेश्चन नंबर एक दोस्तों हमारे सामने है। क्वेश्चन हमारा क्लासिफिकेशन से, चैप्टर का नाम ध्यान रखना है दोस्तों, ताकि ये ध्यान रहे कि किस चैप्टर से किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं और कौन कौन से चैप्टर हमारे क्लियर हो रहे हैं। तो क्लासिफिकेशन से है दोस्तों, यानी कि वर्गीकरण से है। क्वेश्चन कह रहा है निम्न में भिन्नार्थक शब्द का चयन करें, यानी तीन विकल्प इसमें एक जैसे हैं, एक विकल्प जो अलग है उसी का हमें चयन करना है। विकल्प क्या है दोस्तों, एल्यूमिनियम है, लोहा है, तांबा है, पीतल है। अब इनमें से कौन सा डिफरेंस होगा? चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर एक सॉल्व करना हम लोग शुरू करते हैं। दोस्तों एल्यूमिनियम क्या है, एक धातु है। आयरन क्या है, एक धातु है। कॉपर यानी कि तांबा क्या है, एक धातु है। ब्रास पीतल क्या है, तो दोस्तों यह एक मिक्स धातु के, मिश्र धातु के अंतर्गत आता है। किसके अंतर्गत, मिश्र धातु के अंतर्गत। तांबा एवं जस्ता के मिलाने से पीतल का निर्माण होता है। ध्यान रखेंगे, जीके बेस्ड भी ये क्वेश्चन है। तो इसमें अलग कौन सा हो जाएगा, डी नंबर ऑप्शन हमारा सबसे अलग हो जाएगा, यानी कि विकल्प हमारा सही आंसर होगा पीतल। बाकी एल्यूमिनियम, लोहा और तांबा ये सभी धातुएं हैं, पीतल हमारा एक मिश्र धातु के अंतर्गत आता है। आगे चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा वर्ड फॉर्मेशन से है, यानी एक वर्ड दिया गया है, हमें बताना दोस्तों क्वेश्चन कह रहा है निम्न में दिए गए शब्द से कौन सा शब्द नहीं बनेगा। शब्द क्या दिया गया दोस्तों, इनडिटरमाइनेट दिया गया है। अब चार ऑप्शन हमारे सामने हैं। ऐसे क्वेश्चन दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करने होते हैं, थोड़े से दोस्तों कन्फ्यूजन से क्वेश्चन गलत हो जाते हैं। शब्द क्या है, इनडिटरमाइनेट है। अक्षर देखने हैं, चारों विकल्प में देखने हैं कि इन अक्षरों से कौन सा हमारा शब्द नहीं बना, नहीं बनेगा। तो सबसे पहला क्या है दोस्तों, हमारा शब्द डिटरमाइन है। क्या है, डिटरमाइन है। अब इसको चेक करेंगे दोस्तों तो डिटर हमारा यहाँ से हो गया, एम आई एन यहाँ से हो गया और ई हम लोगों ने यहाँ से ले लिया, तो पहला हमारा बन जा रहा है, यानी ये हमारा आंसर नहीं होगा, हम लोगों को नहीं बताने हैं। नेक्स्ट विकल्प क्या है दोस्तों, रेट्यून है। अब रेट्यून चेक करेंगे तो दोस्तों आर ई यहाँ से ले लेंगे, फिर क्या है दोस्तों टी आई है, टी यहाँ से उठा लेंगे, आई यहाँ से लेंगे, लेंगे और एन यहाँ पे है दोस्तों, यू कहाँ पे चेक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे यू नहीं आ रहा है, इनडिटरमाइनेट शब्द में यू नहीं आता, तो हमारा दोस्तों करेक्ट आंसर बन जाएगा विकल्प नंबर बी। अब आगे भी चेक कर लेंगे ताकि हमारा प्रैक्टिस बना रहे। फिर क्या है दोस्तों, सी नंबर विकल्प हमारा रिमाइंड है, इसको चेक करेंगे R E M I N D, तो आर यहाँ से ले लेंगे, ई भी ले लेंगे, एम आई भी हो गया, एन भी हो गया, डी हो गया, तो हमारा रिमाइंड बन रहा है। अब रेटिना चेक करेंगे जो कि डी नंबर विकल्प है। रेटिना देखेंगे दोस्तों तो आर ई यहाँ से ले लेंगे, टी यहाँ से उठा लेंगे, आई यहाँ से, एन यहाँ से, यानी रेटिना यहीं से बन जा रहा है। तो हमारा ये भी बन रहा है, सी भी बन रहा है, डी भी बन रहा है, लेकिन रेट्यून में जो यू अक्षर है ये दोस्तों हमारे शब्द में नहीं आ रहा है। तो कौन सा करेक्ट आंसर बनेगा, विकल्प नंबर बी। आगे चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। उम्मीद करते हैं दोस्तों ये क्वेश्चन भी आप लोगों को पूरी तरह से समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा नंबर सीरीज से है, यानी एक सीरीज दी गई है। सीरीज में क्या है दोस्तों, थ्री है, सिक्स है, नाइन है, फिफ्टीन है, ट्वेंटी फोर है, थर्टी नाइन है और सिक्सटी थ्री है। आगे क्वेश्चन मार्क है, हमें बताने कि कौन सी संख्या भरी जाएगी। अब क्वेश्चन को ध्यान से दोस्तों यहाँ पे देखने का प्रयास करें कि सीरीज क्या कह रही है। सीरीज में देखें दोस्तों तो संख्याएं बढ़ रही हैं, अब किस क्रम में बढ़ रही हैं ये हम लोग देखेंगे। तो थ्री से क्या हो रहा है, सिक्स हो रहा है, यानी कि यहाँ पे प्लस थ्री हो जा रहा है। अब सिक्स के बाद नाइन होता है तो भी प्लस थ्री हो जाता है। अब आगे क्या है दोस्तों, नाइन के बाद क्या है, पंद्रह है, यानी प्लस कितना हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे छः होगा, नौ में छः प्लस करेंगे। अब पंद्रह के बाद क्या है दोस्तों, चौबीस है, तो पंद्रह में कितना ऐड करेंगे तो हमारा चौबीस हो जाएगा दोस्तों, नौ ऐड करेंगे तो यहाँ पे नौ लिख लेंगे। अब ध्यान से देखिए दोस्तों, तो सबसे पहले प्लस थ्री है, फिर प्लस थ्री है, प्लस सिक्स है, प्लस नाइन है, तो इस तरह से ये हमारा सीरीज नहीं चलेगा, यानी ये लॉजिक यहाँ पे काम नहीं करेगा। कोई दूसरा लॉजिक देखेंगे। अब क्या क्या करेंगे दोस्तों, हम लोग इसमें स्क्वायर और क्यूब के चेक करेंगे कि कौन कौन सी संख्या हमारी स्क्वायर है और क्यूब है। तो तीन के बाद छः है, छः के बाद नौ है, नौ केवल दोस्तों यहाँ पे हमारा तीन का स्क्वायर हो रहा है, बाकी पंद्रह भी दोस्तों यहाँ पे नहीं बन रहा है, चौबीस भी नहीं बन रहा है, उनतालीस भी नहीं बनना है, तिरसठ भी नहीं बनना है, तो स्क्वायर और क्यूब से भी ये सॉल्व होने वाला नहीं है। तो हम लोग क्या करेंगे, अब दो दो संख्याओं को देखेंगे दोस्तों। जब ऐसे क्वेश्चन ना सॉल्व हो तो दो दो संख्या देखिए, तो तीन के बाद छः हो रहा है, छः के बाद दोस्तों यहाँ पे ध्यान से देखिए, फिर दो दो संख्याओं को देखिए, फिर यहाँ पे हमारी सीरीज बनेगी दो संख्या की। अब देखिए दोस्तों तीन के बाद छः आ रहा है, तीन के बाद क्या आ रहा है, छः आ रहा है। अब छः में दोस्तों हम लोग तीन प्लस कर दे तो कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा, जो कि यहाँ पे है। अब आगे देखिए दोस्तों छः में हम लोगों ने तीन प्लस किया तो नौ बन गया। अब नौ में क्या करेंगे दोस्तों, इस संख्या को हम लोग जोड़ लेंगे, यानी एक संख्या छोड़ के हम लोगों को चलने हैं। अब नौ में हम लोग छः जोड़ लेंगे तो कितना हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा। अब पंद्रह के बाद क्या करेंगे दोस्तों, पंद्रह में ही हम लोग इस संख्या को जोड़ लेंगे, कौन सी, उसके पहले की संख्या को। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, पंद्रह प्लस नौ कितना हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा। अब चौबीस के आगे चलिए दोस्तों, हमारा कितना है, उनतालीस है। तो क्या करेंगे हम लोग दोस्तों, चौबीस और पंद्रह को यहाँ पे जोड़ लेंगे और आगे की संख्या लिख देंगे, यानी पीछे की दो संख्याओं को दोस्तों ऐड करके आगे की सीरीज हमें लाने हैं। तो हमारा उनतालीस हो गया। अब उनतालीस के बाद दोस्तों कौन सी संख्या आएगी, तो हम इन दोनों को ऐड कर लेंगे, आगे हमारी सीरीज बनेगी। तो उनतालीस प्लस चौबीस को ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, तिरसठ हो जाएगा। अब यहाँ तक हमारा तिरसठ हो गया दोस्तों। अब तिरसठ के आगे हम लोगों को बनाने हैं, तो तिरसठ और उनतालीस को यहाँ पे ऐड करेंगे दोस्तों। अब तिरसठ और उनतालीस को चलिए हम लोग ऐड करके देख लेते हैं कितना होता है। यहाँ पे लिख लेंगे तिरसठ लिख लेंगे और तिरसठ के नीचे दोस्तों उनतालीस लिख लेंगे, दोनों को ऐड कर लेंगे। तो नौ तीन कितना हो जाएगा दोस्तों, बारह हो जाएगा, एक यहाँ पे आएगा, छः तीन नौ दस हो जाएगा, एक सौ दो आ रहा है। अब एक सौ दो हम लोग चेक करेंगे तो सी नंबर विकल्प यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर बन जा रहा है, यानी पिछले दो संख्याओं को ऐड करके आगे की संख्या लानी है। आगे चलेंगे हम लोग फोर नंबर क्वेश्चन की ओर। उम्मीद करते हैं दोस्तों ये क्वेश्चन भी आप लोगों को पूरी तरह से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा फिगर फॉर्मेशन से है, यानी कि एक आकृति दी गई, हमें बताना दोस्तों कि प्रश्न आकृति में कौन सी आकृति भर देने से यह आकृति पूरी हो जाएगी। क्वेश्चन कह रहा है निम्न में सही उत्तर आकृति का चयन करें। अब ध्यान से देखिए दोस्तों, इसका एक चौथाई हमारी आकृति खाली है। अब एक चौथाई को इसमें दोस्तों भरने के लिए आप एक चौथाई को अलग कर लें कि संख्या कैसे बन रही है, तो ये हमारी एक चौथाई अलग हो गई। यानी दोस्तों दो वृत्ताकार में है, एक सीधाई पे है, एक गोला भरा हुआ है, एक गोला खाली है। अब यही हम लोगों को चेक करने दोस्तों। तो यहाँ पे देखिए हमारे चार हैं दोस्तों, हम लोग चेक करेंगे इसमें। तो सबसे पहले ये दोनों हमारे कट जाएंगे कि नीचे यहाँ पे दो दो हमारे दोस्तों जो वृत्ताकार लकीरें हैं वो इसमें नहीं है। अब ये बचा, ये बच गया। अब इसमें देखें दोस्तों कौन सी आकृति हम उठा कर रख दे तो हमारी आकृति पूरी हो जाएगी। अगर हम ए नंबर आकृति को रखते हैं तो दोस्तों हमारी आकृति उल्टी हो जाएगी, ध्यान से देखिए आप लोग। और अगर हम लोग डी नंबर आकृति को उठा के यहाँ के रखते हैं तो ये आकृति हमारी पूरी हो जाती है, यानी कि हमारा कौन सा आंसर बनेगा, डी नंबर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। डी नंबर आकृति रखने से ये आकृति हमारी पूरी हो जा रही है।
ध्यान से देख लीजिए आप लोग दोस्तों, ये दोनों आकृति हमारे बिल्कुल नहीं हुए कि इसमें जो दोस्तों अंदर की दोनों वृत्ताकार लकीरें वो नहीं है। अगर हम ये आकृति उठा के रखते हैं तो आकृति हमारी उल्टी हो जाती है, और अगर ये आकृति उठा के रख देते हैं तो आकृति हमारी पूरी हो जाती है। तो डी नंबर यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर बन जाएगा। उम्मीद करते हैं दोस्तों ये क्वेश्चन भी आप लोगों को पूरी तरह से समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं फाइव नंबर क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन भी दोस्तों हमारा क्लासिफिकेशन से यानी कि वर्गीकरण से। क्वेश्चन कह रहा है निम्न में भिन्नार्थक अंक का चयन करें, यानी तीन इसमें दोस्तों विकल्प हैं जो एक जैसे हैं, ये एक विकल्प जो अलग है उसको हम लोगों को चयन करने। अब ध्यान से देखिए दोस्तों 125 है, 125 के बाद 343 है, 343 के बाद 516 है और फिर 729 है। अब ध्यान से देखने पे कौन सी लॉजिक लगती है दोस्तों, ये सारे क्या है, क्यूब हैं। ध्यान से देखिए, लेकिन इसमें कोई एक अंक होगा जो कि क्यूब नहीं होगा। इसी पे दोस्तों हम मैं बार बार बोलता हूँ कि आप एक से लेकर 20 तक सारे संख्याओं का क्यूब याद कर लीजिए। अब ध्यान से देखेंगे दोस्तों 125 का क्या है, तो ये हमारा पाँच का क्यूब है। किसका क्यूब है, ये पाँच का क्यूब है। तीन सौ तिरालीस किसका है, सात का क्यूब है। पाँच हम पच्चीस, पंच एक सौ पच्चीस, सात सत्ते उनचास, सत्ते तीन सौ तिरालीस। और ये क्या है दोस्तों, सात सौ उनतीस, नौ नौ इक्यासी, नौ या सात सौ उनतीस, तो ये नौ का क्यूब है। अब यहाँ पे देखें दोस्तों, अगर ये पाँच सौ बारह होता तो ये आठ का क्यूब बन जाता, लेकिन पाँच सौ सोलह है, आठ अठाई चौंसठ अट्ठे पाँच सौ बारह, तो यहाँ पे पाँच सौ सोलह है तो ये हमारा अलग हो जाएगा, यानी पाँच सौ सोलह किसी भी संख्या का क्यूब नहीं है। सी नंबर विकल्प यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर बन जाएगा। उम्मीद करते हैं दोस्तों ये क्वेश्चन भी आप लोगों को पूरी तरह से समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं हम लोग सिक्स नंबर क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारे सामने है, मिसिंग नंबर से क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन कह रहा है लुप्त संख्या ज्ञात करें, यानी कि एक सीरीज दी गई है, क्वेश्चन मार्क पे बताने कि कौन सी संख्या भरी जाएगी। अब ध्यान से देखिए दोस्तों, तुरंत लॉजिक लगाइए। दस के बाद क्या है, अट्ठारह, अट्ठारह के बाद छत्तीस है, अब यहाँ भी बताने फिर एक सौ तीस है, दो सौ अट्ठावन है। अब ध्यान से देखेंगे दोस्तों तो संख्याएं बढ़ रही हैं, यहाँ पे दोस्तों कुछ स्क्वायर या कुछ मल्टीप्लाई किया जा रहा है। अब ध्यान से देखेंगे तो दस के बाद अट्ठारह आ रहा है, अगर हम लोग दस गुणे दो कर दें तो बीस हो जाएगा, और माइनस दो कर दें तो अट्ठारह हो जाएगा, यानी इसी लॉजिक को हम लोग चेक करेंगे। तो सबसे पहले गुणे दो करेंगे और यहाँ पे माइनस फिर दो करेंगे। अब इसी लॉजिक पे चलना है। अब अट्ठारह के का क्या करेंगे, गुणे दो कर देंगे तो छत्तीस हो जाएगा, फिर माइनस दो करेंगे तो चौंतीस हो जाएगा। आगे भी सीरीज सही चल रही है। अब चौंतीस का क्या करेंगे, गुणे दो करेंगे तो चौंतीस गुणे दो कितना होता है, अड़सठ होता है, माइनस दो करेंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे हमारा छियासठ हो जाएगा। अब विकल्प चेक करेंगे तो डी नंबर विकल्प में छियासठ आ रहा है, लेकिन हम लोग आगे की संख्याओं को चेक करेंगे। अब छियासठ गुणे दो करेंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों, एक सौ बत्तीस हो जाएगा। एक सौ बत्तीस से दो माइनस कर देंगे तो एक सौ तीस हो जाएगा, यानी सही है। अब एक सौ तीस गुणे दो करेंगे तो हमारा दो सौ साठ हो जाएगा, माइनस दो करेंगे तो दो सौ अट्ठावन हो जाएगा, यानी सीरीज सही चल रही है। तो कौन सी संख्या भरी जाएगी, यहाँ पे छियासठ भरी जाएगी, सिक्सटी सिक्स संख्या यहाँ पे हमारी भरी जाएगी। उम्मीद करते हैं दोस्तों ये क्वेश्चन भी आप लोगों को पूरी तरह से समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं हम लोग सेवन नंबर क्वेश्चन की ओर।
अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा वेन डायग्राम से है। क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों, एक कॉन्सेप्ट दिया गया है फर्नीचर का, कुर्सी का, मेज का, नीचे हमारे ऑप्शन है बताने कि किससे रिलेटेड है। अब ध्यान से देखिए दोस्तों, ऐसे क्वेश्चन जब भी सॉल्व करने हो आप सबसे पहले कॉन्सेप्ट को समझने का प्रयास करें। तो दोस्तों देखिए, सबसे पहले फर्नीचर है, फिर कुर्सी है, फिर मेज है। अब यहाँ पे रिलेशन लगाएंगे तो कैसा लगेगा दोस्तों, फर्नीचर के अंतर्गत ही हमारा दोस्तों मेज भी आएगा, फर्नीचर के अंतर्गत कुर्सी भी आती है। अब दोस्तों इसको पलट के देखें तो मेज जो है वो एक फर्नीचर है और कुर्सी क्या है, एक फर्नीचर है। यानी सबसे बड़ा क्या हो गया इसमें, फर्नीचर हो गया, और फर्नीचर के अंतर्गत ही हमारा कुर्सी, मेज, ये सारी चीज़ें आती हैं। यानी मेज भी एक फर्नीचर और कुर्सी भी एक फर्नीचर है। तो क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग फर्नीचर का यहाँ पे एक डायग्राम बना लेंगे। ये हमारा होगा दोस्तों फर्नीचर का डायग्राम। अब इसी में दोस्तों हम लोग कुर्सी भी डाल देंगे और मेज भी डाल देंगे और अपने ऑप्शन चेक कर लेंगे। अब कौन सा ऑप्शन बन रहा है दोस्तों, सी नंबर विकल्प यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर बन रहा है। फर्नीचर के अंतर्गत कुर्सी भी आएगी और मेज भी आएगी। आगे चलते हैं सेवन नंबर क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा एनालॉजी यानी समरूपता से है। क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों कि हॉकी का जैसे संबंध भारत से है, बेसबॉल का किसके साथ होगा। अब लॉजिक लगाएंगे दोस्तों, जी के थोड़ा सा आप लोगों का प्रिपेयर है तो दोस्तों ये राष्ट्रीय खेल के बारे में बात हो रही है, इतना समझ में आ गया होगा। हॉकी क्या है, भारत का राष्ट्रीय खेल है। बेसबॉल किसका राष्ट्रीय खेल है ये हमें बताना है, यानी कंट्री का नाम यहाँ पे हम लोगों को डालना है। अगर इधर छोटा, इधर भरा, इधर दोस्तों हमारा छोटा हुआ होता तो खेल का नाम भरना होता। तो हॉकी भारत का है तो बेसबॉल किसका है दोस्तों, रूस का शतरंज या फुटबॉल है। उसके बाद दोस्तों चीन का क्या है, टेबल टेनिस है। ऑस्ट्रेलिया का क्रिकेट है, ऑस्ट्रेलिया का क्या है, क्रिकेट है। अब बचा क्या दोस्तों, अमेरिका। तो ये नंबर यहाँ पे करेक्ट आंसर बन जाएगा, अमेरिका का राष्ट्रीय खेल बेसबॉल है। उम्मीद करते हैं दोस्तों ये क्वेश्चन भी आप लोगों को पूरी तरह से समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं नाइन नंबर क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा मिसिंग नंबर से, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, ऐसे क्वेश्चन आपके हर एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। क्वेश्चन कह रहा है लुप्त संख्या ज्ञात करें, find missing term. First one second series हमारी भरी है, थर्ड सीरीज में बताना है कि कौन सी संख्या भरी जाएगी। अब ध्यान से देखिए दोस्तों, इसमें जो बीच की संख्या हमारी है वो दोस्तों ज़्यादा बड़ी संख्या नहीं आ रही है। इसका अर्थ ये होता है कि यहाँ पे दोस्तों कुछ स्क्वायर या फिर क्यूब ऐसा कुछ नहीं किया जा रहा है, केवल कुछ संख्या ऐड किए जा रहे होंगे और उनमें से दोस्तों कुछ यहाँ पे माइनस किया जा रहा होगा, और अगर दोस्तों यहाँ पे मल्टीप्लाई किया जा रहा है तो बाद में दोस्तों उसको डिवाइड किया जा रहा होगा। यानी इसी हम लोगों को लॉजिक पे चलने हैं। अब सबको एक बार प्लस करके देख लेते हैं तो चार दो छः तीन नौ एक दस हो जाएगा, बीच में संख्या चार है। अब चार से दोस्तों हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, अगर हम लोग दोस्तों दस से चार माइनस कर दें तो छः आ जाएगा। चलिए एक लॉजिक लगा लेते हैं। सेकंड में देखेंगे पाँच चार नौ तीन बारह दो चौदह, तो ये सब बनेगा नहीं, माइनस दो करेंगे तो हमारा दोस्तों चार करेंगे तो दस आ जाएगा, ये नहीं चलेगा। अब इन सब का दोस्तों क्या कर लेंगे हम लोग, मल्टीप्लाई कर लेंगे जो बाकी की संख्या है किनारे की। तो चार दोनों चार दूना कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। आठ त्रिक कितना हो जाएगा दोस्तों, चौबीस हो जाएगा, चौबीस करने में चौबीस हो जाएगा।
अब दोस्तों छः बीच में है तो छः से हम लोग चार को काट सकते हैं, यानी छः गुणे चार कर दें तो चौबीस कट जाएगा, यानी गुणे फोर से संख्या कटनी चाहिए, ये ध्यान दे के चलेंगे। अब आगे देखेंगे गुणे फोर से भी कटना चाहिए, पाँच चौक कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा, बीस तिहाई कितना हो जाएगा, साठ हो जाएगा, साठ दुना कितना हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे तो एक सौ बीस हो जाएगा। कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा। बीच की संख्या कितनी, तीस है, तीस गुणे चार करेंगे तो कितना होगा, एक सौ बीस होगा, यानी गुणे फोर से ये भी कट रहा है। अब यही हमारा लॉजिक इसमें चलेगा। अब छः के नम कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा, छः दुना कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा, और बारह सत्ते कितना हो जाएगा, चौरासी हो जाएगा। अब कौन सी संख्या गुणे फोर करने से चौरासी कट जाता है, तो दोस्तों यहाँ पे इक्कीस है, इक्कीस गुणे चौरा चार चौरासी हो गया दोस्तों, बाईस का अट्ठासी हो जाएगा, होगा नहीं, पच्चीस का सौ हो जाएगा तो इशारा होगा नहीं, तो इक्कीस यहाँ पे हमारी संख्या भर जाए भरी जाएगी। इक्कीस गुणे चार कर दें दोस्तों तो हमारा चौरासी यहाँ पे हो जाता है, कितना हो जाता है, चौरासी हो जाएगा। तो भरी जाने वाली संख्या विकल्प नंबर ए। उम्मीद करते हैं दोस्तों ये क्वेश्चन भी आप लोगों को पूरी तरह से समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर दस की ओर। क्वेश्चन नंबर दो दस दोस्तों हमारा एनालॉजी से ध्यान देंगे। ऐसे क्वेश्चन दोस्तों जीके रिलेटेड होते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में पूछे जा रहे हैं। क्वेश्चन है दोस्तों कि इंग्लैंड का जो संबंध यूरोप से है दोस्तों, ब्राजील का हम लोगों को बताना है। ध्यान से देखिए दोस्तों, इंग्लैंड के सामने यूरोप लिखा हुआ है, तो ये कैसा लॉजिक लग रहा है दोस्तों। यहाँ पे लोकेशन बताने हम लोग को, क्या बताने, लोकेशन बताने हैं। लॉजिक को देखिए, कॉन्सेप्ट को, तो लॉजिक लगेगा दोस्तों कि यहाँ पे हम लोगों को लोकेशन बताने कि कहाँ पे स्थिति है इसकी। तो इंग्लैंड कहाँ पे स्थित है, यूरोप महाद्वीप में स्थित है। कहाँ पे, यूरोप महाद्वीप में। और ब्राजील किस महाद्वीप में स्थित है, तो दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में स्थित है। यानी कि बी नंबर विकल्प यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर बन जाएगा। इंग्लैंड जिस तरह से यूरोप में स्थित है, ब्राजील उसी तरह से दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में स्थित है। ते थे दोस्तों इस सीरीज के टॉप एमसीक्यूज के प्रश्न, जिसको हम लोगों ने यहाँ पे सॉल्व किए हैं। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किए होंगे और देखे होंगे कि यहाँ से आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़े या चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि हमारे द्वारा दी जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियोज़ में। Thanks for watching.